गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स, वोप यौल आ डूइंग वेल, नाओ ओपन यूर मैट्स बुक, बुकपेज नंबर 52 Now start today's topic, subtracting a number from itself, हमने क्या करना है, subtract means गटाना है, एक नंबर को, खुद से, means जो भी हमारे पास संख्या है, उस नंबर को हमने उसी संख्या से क्या करना है, माइनस करना है, ओके, नाओ देखते हैं, रश्मी had six mangoes, रश्मी के पास कितने mangoes हैं, six, she ate all mangoes, after dinner, उसने खाना खाने क इसके बाद, क्या किया, six mangoes को खा लिया, how many mangoes does रश्मी have left, तो रश्मी के पास कितने mangoes भच गए, यह देखिए, प्लेट में कितने mangoes हैं, six mangoes हैं, after dinner, उसने क्या किया, six mangoes को खा लिया, तो उसके पास कितने mangoes रहे प्लेट में, 0 means 0 एक भी उसके प्लेट में मैंगो नहीं रहा तो अगर हम देखिए यह हमारे पास नंबर है हम इस नंबर को इसी नंबर से same नंबर से minus करेंगे तो हमारे पास अंसर क्या आएगा बच्चे? 0 अगर हम किसी भी नंबर को same नंबर से मिन्स उसी नंबर से हम क्या करेंगे? minus करेंगे तो हमारे पास अंसर क्या आएगा बच्चे? 0 इस जैसे मैंने आपको उपर एक्जम्पल में बताया है देखिए 5-5, 0 8-8, 0 यह देखिए बच्चे इस से आपको यह क्या पता चलता है कि हम अगर किसी भी नंबर को उसी नंबर से मिन्स खुद से उसी नंबर से उसी संख्या से हम minus करेंगे तो हमारे पास अंसर always क्या आएगा? 0 जैसे सम्किये हुए यह आपने ऐसे ही करने है एक शॉपकिपर के पास कितनी रेजर्स हैं? 12 He sold all 12 इरेजर्स उसने क्या की all means all पूरी जो 12 इरेजर्स है उनको sold कर दिया means बेच दिया है How many इरेजर्स does he have now? तो उसके पास अब कितनी रही? देखे इस बॉक्स में 12 है उसने 12 और 12 को क्या कर दिया? sold कर दिया तो उसके पास कितनी रही? तो 12 minus 12 is equal to 0 He has 0 इरेजर्स now अब उसके पास क्या इरेजर्स है? 0 0 means क्या होते है? Means उसके पास अब एक भी इरेजर नहीं बची है ओके? Now next Subtracting on the abacus हमने क्या करना है? आज subtracting करनी है abacus के उपर जैसे हमने previous chapter में किया था addition की थी हमने abacus के उपर Let us learn to subtract using the abacus हम क्या अब सीखेंगे abacus के उपर हम कैसे subtract करते हैं अब देखिए यह आपके पास abacus है 10s or 1s T for 10s O for 1s Subtract 5 from 7 हमने क्या करना है? 5 को subtract करना है 7 में से Put 7 weeds on the 1 spike हमने क्या की 1 spike के उपर 7 weeds डाल दी Take 5 weeds अबे उसमें से हमने 5 weeds बाहर निकाल दी तो हमारे पास देखिए 7 weeds डाली थी 7 में से हमने 5 को subtract करना था 5 weeds हमने बाहर निकाल दी तो हमारे पास कितनी रह गई? 2 weeds There are only 2 weeds left on the 1s pipe now So 7 minus 5 is equal to 2 तो हमारे पास answer क्या आया है बच्छे? 2 2 अब ऐसी आपके पास यह है Subtract 9 from 19 पहले आपके पास 9 from 19 देखिए 19 है इसमें क्या है? 1 means 10 plus 9 10 आपके पास क्या है? 10s हैं एक तो 1 10 है आपके पास और 9 1s है तो 1 10 को आपने यहाँ पे उसकी weeds डाल ली और 9 आपकी यहाँ पे है Put 1 weed on the 10s देखिए 1 weed आपने 10s में डाल ली and 9 weeds on the 1 spike to make 19 तो आपका यह 19 बन गया ऐसी बनते हैं ने 10 plus 9 is equal to 19 तो after that आपने 10 आपने यहाँ पे डाल ली और 9 weeds आपने यहाँ पे डाल ली Take 9 weeds अबे तो 9 weeds आपने बाहर निकाल ली तो आपके पास There is only 1 weed left तो आपके पास only 1 weed बच गई and 0 on the 1 spike means क्या हूँ आपके पास जो 1 spike है उसमें एक भी weed नहीं है तो 19 minus 9 is equal to 10 तो आपके पास क्या answer है बच्चे 10 Subtract by drawing weeds on the abaccus 1 has been done for you आपने क्या करना है Subtract करना है drawing weeds से abaccus में से यह देखिए आपके पास पहले 8 weeds है 8 weeds आपने डाली उसमें से आपने 5 weeds को cut कर दिया तो आपके पास कितनी weeds रहेगी बच्चे 3 अब ऐसी यह है इसमें भी बच्चे आपने 9 weeds को draw किया उसमें से आपने 7 weeds को cut कर दिया After that आपके पास कितनी left बच गई टू, तो टू आपके पास क्या आया? अंसर आया, ऐसी सेम यह है अब यह देखिए आप इसमें क्या 16 है? means 1 आपके पास क्या है? 10 है और 6 आपके पास क्या है? 1's है तो आपने 1's means 6 माइनस करना है, तो आपने 6 weeds को cut कर दे तो पीछे आपके कितनी रहेगी one weed रहेगी one weed किसकी रहेगी tens की तो ten आपके पास क्या है answer ओके बच्चे thank you students and have a nice day